नमामि सद्गुरुं शांतम सच्चिदानंद विग्रहम पूर्ण ब्रह्म परानंदम ईशमानंद वल्लभम। प्रिय शिक्षार्थियों NIOS के स्टूडियो में पुनः आपका हार्दिक अभिनंदन एवं स्वागत है। मैं डॉक्टर चंदन कुमार मिश्र, श्री जगन्नाथ संस्कृत विश्वविद्यालय वेद विभाग से आप सबके बीच उच्चतर माध्यमिक कक्षा के वेदाध्ययनम पाठ्यक्रम के अंतर्गत पुस्तक दो के अष्टादश पाठ, अठारहवें पाठ के रूप में पुरुष सूक्त के अध्ययन के लिए, पुरुष सूक्त के भाग दो के अध्ययन के लिए उपस्थित हूँ। यह ऋग्वेदीय पुरुष सूक्त है और इस पाठ में हम पुरुष सूक्त के मंत्र क्रमांक छः से दस तक का अध्ययन करेंगे द्वितीय भाग के रूप में। द्वितीय भाग का मंत्र यहाँ से प्रारंभ होता है। यत्पुरुषेण हविषा देवा यज्ञमतन्वत वसंतोस्यासीदाज्यं ग्रीष्म इध्मः शरद्धविः। यह मूल मंत्र है। इसका पदपाठ इस प्रकार है। यत पुरुषेण हविषा देवाः यज्ञम् अतन्वत वसन्तः अस्य आसीत् आज्यं ग्रीष्मः इध्मः शरत् हविः। मंत्र में प्रतिपादित किया गया है कि यदा देवाः पुरुषरूप हविषा यज्ञं संपादितवन्तः तदा वसंत ऋतुः यज्ञस्य घृतमासीत्, ग्रीष्म ऋतुः इध्मः आसीत्, शरद ऋतुश्च हविरासीत्। अर्थात जब देवताओं ने पुरुष रूप हवि के द्वारा मानस यज्ञ किया था, उस समय उस विराट पुरुष रूप मानस यज्ञ के वसंत ऋतु उस यज्ञ के घृत के रूप में थे, ग्रीष्म ऋतु उस यज्ञ के इध्म अर्थात समिधाओं के रूप में रहा और शरद ऋतु मुख्य उस यज्ञ के हवि के रूप में रहा है। अग्रिम मंत्र है, तम यज्ञं बर्हिषि प्रौक्षन् पुरुषं जातमग्रतः, तेन देवा अयजन्त साध्या ऋषयश्च ये। इस मंत्र का पदपाठ इस प्रकार है। तम यज्ञं बर्हिषि प्र औक्षन् पुरुषं जातम अग्रतः, तेन देवाः अयजन्त साध्याः ऋषयः च ये। मंत्र का सरलार्थ देखते हैं हम। प्रथमम उत्पन्नम यज्ञीय पुरुषं कुशे स्थापयित्वा जलेन पवित्रीकृतवान्, ततः प्रोक्षित पुरुषात् देवाः प्रजापत्यादि सृष्टिकर्तारः यज्ञकर्तारः ऋषयश्च यज्ञं संपादितवन्तः। मंत्र में कहा गया कि उस प्रथमोत्पन्न विराट पुरुष रूपी यज्ञ पुरुष रूपी विराट हिरण्यगर्भ को कुश में स्थापित करके जल के द्वारा देवताओं ने पवित्र किया। उसके पश्चात उस प्रोक्षित पुरुष से देवताओं ने जो प्रजापति सृष्टिकर्ता हैं वे लोग, यज्ञकर्ता लोग और संपूर्ण ऋषियों ने मानस यज्ञ का संपादन किया। अग्रिम मंत्र है, तस्माद्यज्ञात् सर्वहुतः संभृतं पृषदाज्यं पशूंस्तांश्चक्रे वायव्यानारण्या ग्राम्याश्च ये। इस मंत्र का पदपाठ इस प्रकार किया जाता है। तस्मात् यज्ञात् सर्वहुतः संभृतं पृषत आज्यं पशून् तान चक्रे वायव्यान आरण्यान ग्राम्याः च ये। अर्थात तस्मात् सर्वहुतः यज्ञात् दधिमिश्रितं घृतम एकत्रीकृतं तेन घृतेन आकाशस्थाः विहगाः अरण्यपशवः ग्राम्यपशवश्च उत्पन्नाः। मंत्र में कहा गया कि उस सर्वहुत यज्ञ से जो देवताओं ने मानस यज्ञ किया है, उस सर्वहुत यज्ञ से दधि मिश्रित घृत को एकत्र किया देवताओं ने। उस दधि मिश्रित एकत्रीकृत घृत के द्वारा आकाश में विहरण करने वाले, आकाश में रहने वाले पक्षी और जंगलों में रहने वाले पशुओं और ग्राम में रहने वाले ग्राम्य पशुएँ उत्पन्न हुए। अर्थात उस घृत से आकाश में विहरण करने वाले पक्षियों की उत्पत्ति हुई, उसी घृत से अरण्य पशुओं की उत्पत्ति हुई और उसी घृत से ग्राम्य पशुओं की उत्पत्ति हुई है। अग्रिम मंत्र इस प्रकार है। तस्माद्यज्ञात् सर्वहुत रुचः सामानि जज्ञिरे, छन्दांसि जज्ञिरे तस्मात् यजुस्तस्मादजायत। यह मूल संहिता का पाठ है। यह पुरुष सूक्त के नवम क्रमांक का मंत्र है। इसका पदपाठ इस प्रकार किया जाता है। तस्मात् यज्ञात् सर्वहुतः ऋचः सामानि जज्ञिरे, छन्दांसि जज्ञिरे तस्मात् यजुः तस्मात् अजायत। मंत्र में कहा गया कि तस्मात् सर्वहुतः यज्ञात्, वह जो देवताओं ने सृष्टि के लिए प्रजापति परब्रह्म रूप मानस यज्ञ किया, उस सर्वहुत मानस यज्ञ से ही ऋचाओं की उत्पत्ति हुई, सामों की उत्पत्ति हुई, गायत्री आदि सप्त छंदों की उत्पत्ति हुई एवं यजुर्गणों की उत्पत्ति उसी यज्ञ से हुई। इसमें ऋच्यते स्तूयते अनया इति ऋक, ऐसा ऋच की, ऋक की व्युत्पत्ति है और।
गीतीषु सामाख्या ऐसा महर्षि जैमिनि ने साम शब्द का व्युत्पत्ति किया और वे साम जो कि ऋग्वेद के ऋचाओं पर ही गांधर्वादि सप्त स्वरों के द्वारा गान किए जाते हैं, ऐसे साम की उत्पत्ति और ऐसे ऋचाओं की उत्पत्ति उसी सर्वहुत यज्ञों से हुई। इतना ही नहीं, वरंच जो गायत्री आदि सप्त वैदिक छंद हैं, गायत्री, उष्णिक, अनुष्टुप, बृहति, पंक्ति, त्रिष्टुप और जगति, ऐसे गायत्री आदि सप्त छंदों की उत्पत्ति भी उसी सर्वहुत यज्ञ से हुई। और कहा जाता, इज्यते अनया इति यजुः, ये जिसके द्वारा यजन किया जाए उसको यजुः कहते हैं। और महर्षि जैमिनि ने लिखा, अनियताक्षरावसानो यजुः, यह जैमिनि की व्युत्पत्ति यजुः शब्द के लिए है। तो क्योंकि यजुः शब्द नपुंसक लिंग में प्रयोग होता, इसीलिए यजुंश ऐसा लिखा। यजुर्गण भी उसी सर्वहुत यज्ञों से उत्पन्न हुए हैं। अग्रिम मंत्र है, तस्मादश्वा अजायन्त ये केचो भयादतः गावो हजज्ञिरे तस्मात् तस्माज्जाता अजावयः। यह मूल मंत्र है, इसका पदपाठ इस प्रकार किया जाता है। तस्मात् अश्वाः अजायन्त ये के च उभयादतः गावः ह जज्ञिरे तस्मात् तस्मात् जाताः अजावयः। इसका अर्थ है तस्मात् यज्ञात, अर्थात उसी सर्वहुत यज्ञ से, उसी मानस यज्ञ से जो विराट पुरुष रूपी देवताओं के द्वारा संपादित मानस यज्ञ है, उसी यज्ञ से अश्व और ऊर्ध्व भाग में और अधो भाग में जिनके दंत हैं, ऐसे प्राणी भी उत्पन्न हुए हैं। पुनः गावः उत्पन्नाः, गौओं की भी उत्पत्ति उसी यज्ञ रूपी कर्म से हुई। अनंतरम अजाश्च अजायंत, उसी सर्वभूत यज्ञ से अजाओं की, जिसको लोक भाषा में बकरा, बकरियां कहा जाता, ऐसे अजाओं की उत्पत्ति भी उसी यज्ञ आदि कर्म से, जो सर्वहुत यज्ञ देवताओं ने मानस रूपी विराट पुरुष रूपी यज्ञ किया, उसी यज्ञ से अश्व, गौ, अजा इत्यादि जीवों की उत्पत्ति हुई है। धन्यवाद।